Hello friends, welcome back to all of you on our YouTube channel BEH Classes. आप सभी का ब्रदर्स एजुकेशन हब के यूट्यूब चैनल BEH Classes पे स्वागत है। तो फर्स्ट वर्ड आपके सामने है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी टेस्ट सीरीज़ को। बताइए मुझे मैमोथ का मीनिंग क्या बनेगा। इसका आपको सिनोनिम बताना है। मैमोथ का सिनोनिम क्या बनेगा। चार ऑप्शंस आपके पास सामने दिए हुए हैं। तीस सेकंड्स का टाइम है आपके पास हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो मुझे बताइए इन चारों ऑप्शंस में से आपका मीनिंग क्या बनेगा, मैमोथ का सिनोनिम क्या हो सकता है। ए में बोला गया है वूपर, बी में बोला है बेडजर, सी में कहा है रंट एंड डी में कहा है बीग्रज। तो बताइए इन चारों में से मैमोथ का सिनोनिम क्या हो सकता है। जल्दी कीजिए, मैमोथ का सिनोनिम क्या होगा, ए, बी, सी या फिर डी। और अगर आपको हमारी टेस्ट सीरीज़ अच्छी लग रही है, आपके लिए हेल्पफुल है, आपने प्रीवियस वीडियोस भी देखी होंगी, तो अगर ये सब आपके लिए हेल्पफुल है तो आज वाली टेस्ट सीरीज़ को भी आप क्या करते हैं, सबसे पहले आंसर बताने से पहले इसे लाइक कर दें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, सो that आपको जो नोटिफिकेशंस है वो जल्दी से मिल जाएं। ओके, तो ये काम आप सबसे पहले कर लें और उसके बाद मुझे बताइए मैमोथ का सिनोनिम क्या बनेगा, ए, बी, सी या डी, वूपर, बेडजर, रंट या फिर बिग्रज। यस, जल्दी कीजिए, बताइए मुझे, ए, बी, सी या डी, वूपर, बेडजर, रंट, बिग्रज। मैमोथ, मैमोथ का आपको मीनिंग बताना है। Yes, do fast, very good. देखिए मैमोथ का सिनोनिम क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए यानी वूपर। अब मैमोथ होता क्या है, सबसे पहले हम ये सीखते हैं। मैमोथ यानी जिसका साइज बहुत बड़ा होता है, वेरी बिग, जो बहुत बड़ा है, ह्यूज साइज का है, यानी एलिफेंट नाइन है, मैमोथ है, बहमोथ है, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, वूपर होना, यानी बहुत बड़े साइज का होना। हिंदी में हम इसको क्या कह सकते हैं, विशालकाय होना। क्या होना, विशालकाय होना, यानी बहुत बड़े साइज का होना, उसे हम क्या कहते हैं, मैमोथ कहते हैं। ओके, अब बाकी जो तीन ऑप्शंस हैं इनके मीनिंग भी आप मुझे बताइए। बैडजर का मीनिंग क्या होता है, रंट का मीनिंग क्या होता है और बिग्रज का मीनिंग क्या होता है। जल्दी कीजिए, बताइए मुझे, बैडजर का, रंट का, बिग्रज का, इन तीनों का मीनिंग क्या होता है, जल्दी से बताइए, ये आपको बताना है। और आपके लिए एक और इनिशिएटिव हमने स्टार्ट किया, हम अब वोकैब के साथ साथ आपके लिए idioms भी लेके आए हैं, यानी इसी वीडियो में आपका वोकैब का भी टेस्ट हो जाएगा आपको idioms एक बार पहले आपसे टेस्ट लिया जाएगा और फिर उन idioms को लर्न करवाया जाएगा with the help of some pictures, और उसके बाद आपको फिलर्स भी करवाए जाएंगे, यानी आपकी ग्रामर भी इम्प्रूव होगी। तो ये एक तरह से आपका कंप्लीट पैकेज हो गया कि आपको एक ही चीज़ में सब कुछ मिल जाएगा, है ना। तो डेली बेसिस पे अगर हम थोड़ी सी वोकैब सीखेंगे, थोड़ी सी idioms सीखेंगे, फिलर्स कर लेंगे, यानी ग्रामर से भी हम जुड़ जाएंगे, तो हमारे लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। तो आपको क्या करना है, इसे लाइक शेयर करना है। ओके, तो बताइए मुझे इनके सिनोनिम्स, बैडजर, रंट, बिग्रज के मीनिंग क्या होते हैं, सिनोनिम क्या होते हैं बताइए। यस, देखिए क्या होता है, बैडजर करना क्या होता है, बैडजर करना होता है किसी को परेशान करना। क्या करना, किसी को परेशान करना, तंग करना इज बैडजर करना। ओके, तो बैडजर करना क्या होता है, परेशान करना। ठीक है, अब रंट का मीनिंग देखिए, रंट कौन होता है, जो बोना है, जिसका साइज बहुत छोटा है, यानी ड्वार्फ। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये हमारे मैमोथ का एंटोनिम हो गया। ये क्या हो गया हमारे पास, एंटोनिम। ओके, बिग्रज करना क्या होता है, देखो बिग्रज होता है कि इल विल फीलिंग रखते हो आप, किसी से ईर्ष्या रखते हो, किसी से जलन रखते हो, जेलसी होना, एनवाई होना, इल विल रखना, उसे हम क्या कहते हैं, बिग्रज। ग्रज का मतलब ही क्या होता है, ईर्ष्या। तो बिग्रज होना यानी एनवाई रखना या फिर किसी से ईर्ष्या रखना। और रंट का मतलब ड्वार्फ, बैडजर मतलब परेशान करना, वूपर मतलब जो विशालकाय है, बहुत बड़े साइज का है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो मुझे बताइए बीफडल का मीनिंग क्या बनेगा। चार ऑप्शन है आपके पास, चारों में से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। ए में कह रहा है ट्रिफल, बी में कह रहा है पेस्टर, सी में कह रहा है एडल और डी में कह रहा है बीस्ट। बताइए फिर ए, बी, सी या डी। बीफडल का आपको सिनोनिम बताना है। इसके लिए आपके पास थर्टी सेकेंड्स का टाइम है, जल्दी कीजिए और मुझे बताइए बीफडल का सिनोनिम क्या बनेगा। Yes, do fast. क्या बनेगा बीफडल का सिनोनिम? ट्रिफल, पेस्टर, एडल या बीस्ट। चार ऑप्शन है आपके पास, A, B, C and D. Trifle, pester, addle या फिर बीस्ट। वेरी गुड, देखिए क्या होता है, सी यानी एडल। मीनिंग सीखते हैं। बीफडल करना क्या होता है, बीफडल करना होता है किसी को पजल कर देना, to puzzle someone, to confuse someone, किसी को पजल कर रहे हो, परप्लेक्स कर रहे हो, कंफ्यूज करना, किसी को कन्फाउंड कर देना, ठीक है, यानी किसी को आपने कंफ्यूजन में ले आए तो उसको क्या बोलेंगे, बीफडल करना। और एडल करना भी क्या होता है, टू कंफ्यूज समवन, ठीक है, तो यानी ऑप्शन क्या बनेगा, C is the correct option. बाकी ऑप्शंस की बात करें तो देखिए ट्रिफल क्या होता है, ट्रिफल होता है जिसकी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, यानी not worthy, जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, जो ज़्यादा वर्थी नहीं है, जिसका ज़्यादा मूल्य नहीं है, उसे हम क्या बोलते हैं, ट्रिफल बो-, बोलते हैं, not worthy. ठीक है, पेस्टर करना क्या होता है, पेस्टर करना यानी किसी को परेशान करना, तो हम क्या बोल सकते हैं, बेडजर करना। क्या करना, बैडजर करना, किसी को क्या करना, परेशान करना। अभी हमने वर्ड किया था पेस्टर के लिए, बैडजर करना यानी किसी को एनॉय करना, परेशान करना। अब बीस्ट का मीनिंग क्या होता है ये मुझे आप बताएंगे। बताइए बीस्ट का मीनिंग क्या होता है। दस सेकंड्स का टाइम है आपके पास इस क्वेश्चन के लिए। बताइए मुझे beast, B E A S T, इसका मीनिंग क्या होता है? बीस्ट का मीनिंग क्या होता है बताइए। Yes, too fast. Beast, इसका आपको सिनोनिम आता है तो सिनोनिम बताइए, मीनिंग आता है तो मीनिंग बताइए। Beast, B E A S T, yes, very good. देखिए बीस्ट का मतलब क्या होता है, वही कि सेम साइज, ह्यूज साइज होना, वेरी बिग होना, मैमोथ होना, बहमोथ होना, एलिफेंटेनाइन होना, यानी बहुत बड़े साइज का है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, बीस्ट कहते हैं। ओके, तो चलिए थर्ड वर्ड पे चलते हैं। थर्ड वर्ड है आपके पास ट्राइट। और मुझे बताइए ट्राइट का सिनोनिम क्या होगा। तीस सेकंड्स का टाइम है आपके पास इसका सिनोनिम बताने के लिए। चार ऑप्शंस दिए गए हैं। A is confound, B is explicit, C is insipid and D is ominous. तो बताइए कन्फाउंड, एक्सप्लिसिट, इंसिपिड, ओमिनस। देखिए अभी यहाँ पर तो मैं आपको, क्योंकि आपका टेस्ट हो रहा है ना, तो मैं आपको यहाँ पर एक या दो सिनोनिम्स बता रही हूँ। अगर आपको किसी भी वर्ड्स के इन जो जितने भी वर्ड्स हैं, ऑप्शंस हैं, इनमें किसी भी वर्ड के अगर आपको सिनोनिम्स काफ़ी सारे देखने हैं, एंटोनिम्स देखने हैं, इनको लर्न करने का तरीका देखना है, idioms देखनी है इसके रिगार्डिंग, या फिर इनके रिगार्डिंग जो सेंटेंसेस है वो देखना है, तो उसके लिए आप हमारे प्रीवियस वीडियोस चेक कीजिए। ये जो आज का टेस्ट है वो हमारे पास है वोकैब शो की सेवन्थ वीडियो का टेस्ट है। ये जो आज का टेस्ट है कौन सा है, वोकैब शो की सेवन्थ वीडियो का टेस्ट है। तो आप वहां से चेक कर सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। अदरवाइज आपको जो सभी वीडियोस का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। तो बताइए मुझे ट्राइट का सिनोनिम क्या बनेगा, ए, बी, सी या D? Yes, do fast, very good. देखिए ट्राइट क्या होता है, इंसिपिड होना। क्या होना, इंसिपिड होना। ट्राइट क्या होता है, एक ऐसी चीज जो क्या है, जो टेस्टलेस है, जो बोरिंग है, जिसमें कुछ भी नया ही नहीं है, उसे हम क्या बोलते हैं, ट्राइट बोलते हैं। सिनोनिम्स क्या होते हैं, हैकनेड होना, बैनल होना, क्लीशे होना, है ना। बहुत सारे हमने सिनोनिम्स दिए थे, देखे थे। तो अब यहाँ पर इंसिपिड भी क्या होता है, टेस्टलेस, यानी फीका है, तो क्या बन जाएगा, insipid is the correct option. Okay, trite का सिनोनिम क्या बनेगा, इंसिपिड। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो कन्फाउंड तो हमने अभी अभी किया है, क्या हो जाना, पजल करना, परप्लेक्स करना, कंफ्यूज करना, है ना, बिफडल करना, एडल करना is confound, यानी किसी को कंफ्यूज कर देना। कैसे याद किया था, किसी को कान मिलेगा तो सब कंफ्यूज हो जाएंगे, अरे यार कौन, कौन को याद कर लो, कान, कान फाउंड हुआ है, कान फाइंड हुआ है, यानी अगर आपको कोई ईयर मिल जाएगा कहीं पे पड़ा हुआ तो सब कंफ्यूज हो जाएंगे किसका ईयर है ये, है ना। तो कन्फाउंड होना यानी कंफ्यूज करना या कंफ्यूज होना। ओके, अब एक्सप्लिसिट क्या होता है? एक्सप्लिसिट यानी जो बिल्कुल क्या है, क्लियर है, जो क्या है, बिल्कुल क्लियर है, जो बिल्कुल साफ है, यानी कुछ भी हिडन नहीं है, उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सप्लिसिट, या जो इजीली एक्सप्लेनेबल है या जो इजी टू अंडरस्टैंड है। अब आप मुझे ओमिनस का मीनिंग बताइए, ये आपके लिए क्वेश्चन है। ओमिनस का मीनिंग क्या बनेगा, जल्दी से कीजिए, दस सेकेंड्स का टाइम है आपके पास। Yes, too fast. Ominous का मीनिंग बताना है आपको, बताइए मुझे ओमिनस का मीनिंग क्या बनेगा। Yes, very good. देखिए ओमिनस क्या होता है, जो बहुत बुरा है, जिससे नफरत हो, हेटफुल है जो पर्सन, जो बेनफुल है, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, ओमिनस होना। जो विक्ड है, एविल है, बहुत बुरा पर्सन है, उसको हम क्या बोलते हैं, ओमिनस। वेंजफुल, रिवेंजफुल, कल हमने किया था ओमिनस वर्ड। ओके, तो चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। यस, नेक्स्ट वर्ड है आपके पास इरिटेट। अब मुझे बताइए जल्दी से इरिटेट का मीनिंग क्या बनेगा, बहुत इजी वर्ड है ये तो। बताइए, गिमक्रैक, जिमक्रैक, एब्सटेन, स्पॉट, बेडजर। आपको इसका मीनिंग मिल ही गया होगा अगर आपने शुरू से अभी यही वाली वीडियो देखी है तो। बताइए मुझे इरिटेट का सिनोनिम, जिमक्रैक, एब्सटेन, स्पॉट, बेडजर, जल्दी से कीजिए। यस, इरिटेट का सिनोनिम बताना है आपको, बताइए। वेरी गुड। देखिए इरिटेट करना क्या आता है, आप सभी को पता है। इरिटेट करना यानी परेशान करना, क्या करना, परेशान करना। तो अभी हमने सिनोनिम देखा था ना, बेडजर का मीनिंग क्या देखा था, परेशान करना किसी को, है ना, किसी को तंग करना, एनॉय करना, इरिटेट करना इज बेडजर करना, पेस्टर करना, ठीक है। तो D number option is the correct one. बाकी ऑप्शंस की बात करें तो जिम क्रैक क्या होता है ये आप मुझे बताइए। जिम क्रैक, जिम क्रैक का मीनिंग क्या होता है, किसे कहते हैं gimcrack? Yes, too fast. Gimcrack का मीनिंग बताना है आपको मुझे। Gimcrack, G I M gim, C R A C K crack, gimcrack किसे कहेंगे जिम क्रैक? Very good. देखिए जिम क्रैक क्या होता है, जिम क्रैक होता है एक चीप जेवल, यानी एक बहुत ही सस्ता सा जेवल, बहुत सस्ता सा मोती, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम जिम क्रैक बोलते हैं। यानी जो चीज़ बॉबल है या फिर जो चीज़ बहुत ट्रिफल है, बिल्कुल जिसकी ज़्यादा कीमत नहीं है, उसे हम क्या बोलते हैं, जिम क्रैक। गीगा भी बोलते हैं हम इसको, है ना। ऑप्शंस आपने सिनोनिम्स में देखा होगा। अच्छा, एब्सटेन करना क्या होता है, ये सभी को पता है, किस चीज़ से परहेज करना, उसे क्या बोलेंगे, एब्सटेन करना, रिफ्रेन करना। स्पॉट करना भी सभी को मीनिंग पता है, स्टैंड बाय करना, किसी के साथ खड़े रहना, स्टैंड बाय करना। और बेडजर करना क्या होता है, बेडजर करना क्या होता है, परेशान करना, हमने अभी देखा है, बेडजर करना इज परेशान करना। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड हमारे पास क्या है, नेक्स्ट वर्ड है आपके पास सिटाडेल। अब आप मुझे जल्दी से सिटाडेल का सिनोनिम बताइए। चार ऑप्शंस हैं, A is humdrum, B is weakness, C is bauble and D is bastion. चार ऑप्शंस हैं, थर्टी सेकेंड्स का आपके पास टाइम है, बताइए।
सिटाडल का सिनोनिम क्या बनेगा? Humdrum, weakness, bauble, bastion. A, B, C या डी। यस, जल्दी कीजिए, बताइए मुझे सिटाडल का synonym. Humdrum, weakness, bauble, bastion, चारों में से कौन सा सिनोनिम सही होगा सिटाडल का? यस, बताइए। Very good, option number D is the correct option. देखिए क्या होता है सिटाडल। सिटाडल होता है किसी को फोर्टिफाई करना, किसी को सुरक्षा प्रदान करना, किसी को प्रोटेक्शन देना, उसे हम क्या कहते हैं? Citadel. To provide protection, to provide fortification, fortify करना किसी को, ठीक है। तो यानी किला जो होता है ना, किले देखे होंगे आपने, तो उसी को हम बोलते हैं बेस्टियन, ठीक है। यानी जो चीज़ हमारी क्या करती है, रक्षा करती है, एक ऐसी इमारत, एक ऐसी बिल्डिंग जो आपकी रक्षा करती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? बेस्टियन या फिर सिटाडल। ऑप्शंस की बात करें तो हमड्रम सभी को मीनिंग पता लग गया होगा, जो चीज़ क्या है, इनसिपिड है। क्या होना? इनसिपिड होना, टेस्टलेस होना, बोरिंग होना, उसे हम क्या बोलते हैं? हमड्रम है। वीकनेस मतलब कमजोरी। बॉबल वर्ड अभी हमने देखा क्या होता है, चीप जेवल या जिमक्रैक गीगा, जिसकी ज़्यादा कीमत नहीं है। ओके, तो चलिए अब हम अपने इंटरेस्टिंग पार्ट पे चलते हैं, यानी हम idioms स्टार्ट करते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम फिलर्स करेंगे। ओके, यस, आज की पहली इडियम आपके लिए a snake in the grass. I think सभी को इस इडियम का मीनिंग पता होगा, तो मुझे बताइए जल्दी से क्या ऑप्शन सही होगा, ए, बी, सी या डी। ए में बोल रहा है एज रिलायबल पर्सन, एक रिलायबल पर्सन होना। बी में कह रहा है सीक्रेट और हिडन एनिमी, छुपा हुआ दुश्मन। सी में कह रहा है अनफोर्सिन हैपनिंग, जब आ, कुछ ऐसी हो जाती है जिस चीज़ को हम चाहते नहीं है, कुछ ऐसी कंडीशंस आ जाती हैं आपके लिए। अनरिकॉग्नाइजेबल डेंजर, एक ऐसा खतरा जिससे हम पहचान ही नहीं पा रहे, हमारे सामने खतरा खड़ा है। तो बताइए मुझे a snake in the grass क्या होगा, ए, बी, सी या D. Yes, too fast, twenty seconds का टाइम है आपके पास पर इडियम को सॉल्व करने के लिए। तो बताइए मुझे, एज रिलायबल पर्सन, सीक्रेट और हिडन एनिमी, अनफोर्सिन हैपनिंग या unrecognisable danger, A, B, C या डी। यस, जल्दी कीजिए। वेरी गुड। देखिए स्नेक इन द ग्रास क्या होता है, छुपा हुआ दुश्मन। क्या होता है, छुपा हुआ दुश्मन। अब याद करते हैं इसे हम। ये देखिए, ये स्नेक क्या है, ग्रास में छिपा हुआ है। अब आपको नहीं पता कि ग्रास में छिपा हुआ है, और आप जैसे ही पैर रखोगे, आप तो नॉर्मल वॉक करने गए थे, है ना, तो अगर आपने जैसे ही पैर रखा ये आपको खा जाएगा। यानी ये तो हमारे ग्रास तो हमारे लिए फ़ायदेमंद थी, तो छिपा हुआ दुश्मन है। हमें लगा कि ग्रास हमारे लिए फ़ायदेमंद है तो चलना फ़ायदेमंद है, लेकिन उसमें क्या था, उसमें एक स्नेक था, तो उसके कारण आपको क्या हो गया, नुकसान हो गया, आपको हर्ट हो गया। यानी ये तो एक छिपा हुआ दुश्मन है। ओके, तो स्नेक इन द ग्रास मतलब छिपा हुआ दुश्मन। चले नेक्स्ट इडियम पे।
यस, नेक्स्ट इडियम आपके सामने है, तो बताइए मुझे to give up the ghost, ये इडियम है आपके लिए, आपको इसका मीनिंग बताना है। चार ऑप्शन है, to become rational, to suffer, to fight evil forces, to die. Yes बताइए, to give up the ghost, इसके लिए आपके पास ट्वेंटी सेकेंड्स का टाइम है। मुझे बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। इस इडियम का मीनिंग क्या होता है? To give up the ghost, to become rational, to suffer, to fight evil forces, to die. Yes, जल्दी कीजिए। To become rational, to suffer, to fight evil forces, to die. A, B, C या डी। और आपको फिर से कह रहे हैं कि अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है, अगर आप इसको एंजॉय कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को, इस वीडियो को लाइक करना है और जितने भी पर्सन इस वीडियो को देख रहे हैं वो इसे अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लीजिए और मेक श्योर कि आपका, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। अगर अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएं जैसे ही वीडियो स्टार्ट होती है, लाइव क्लासेस स्टार्ट होती हैं या कोई भी वीडियोस अपलोड की जाती है तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो उसके लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। बताइए तो to give up the ghost क्या बनेगा, ए बी सी या डी? वेरी गुड। देखिए क्या होता है, टू डाई, मर जाना, मरने को हम क्या बोलते हैं, to give up the ghost. अब कैसे याद करें, उसके लिए हम चलते हैं पिक्चर पे। पिक्चर आपको दिख रही होगी, है ना, क्या है इस पिक्चर में? देखिए अगर हमें गोस्ट को दे दिया, to give up the ghost, ghost मतलब भूत, अगर हमें भूत को दे दिया, कब देंगे हमें भूत को, यानी अब हम भूत कब हमें लेंगे, जब हम खुद भूत होंगे, यानी मर जाना। मरने को हम क्या बोलते हैं, to give up the ghost. हम गोस्ट के पास पहुंच गए, भूत के पास पहुंच गए तो हम क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, यानी टू पास अवे या फिर टू डाई। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम पास अवे भी कहते हैं, ये भी याद कर लेना, ठीक है। पास अवे का मीनिंग क्या होता है, एक फ्रेजल वर्ब है, यानी मर जाना, टू डाई। ओके, तो पास अवे भी आ सकता है, डाई भी आ सकते हैं। चले नेक्स्ट इडियम पे। यस, नेक्स्ट इडियम आपके सामने है, बताइए मुझे हॉब्सन्स चॉइस, ये आपके पास इडियम है। अब बताइए क्या मीनिंग होता है हॉब्सन्स चॉइस का। चार ऑप्शन है आपके पास, feeling of strength, B is feeling of insecurity, C is excellent choice and D is accept और लीव the offer. चार ऑप्शंस हैं A, B, C and D. Twenty seconds का आपके पास टाइम है, तो मुझे बताइए जल्दी से इसका सिनोनिम क्या बनेगा, हॉब्सन्स चॉइस का मीनिंग क्या बनेगा, ए बनेगा, बी, सी या डी। देखिए अगर आप idioms की इमेज बना लेंगे ना अपने माइंड में तो फिर आपको वो हमेशा तक याद रहेंगी, यानी काफ़ी लंबे टाइम तक याद रहेंगी। लेकिन अगर आप सिर्फ रट्टाफिकेशंस पे रहेंगे तो आप इन idioms को एक वीक के लिए याद कर सकते हैं, एक मंथ के लिए याद कर सकते हैं, लेकिन आपको ये लॉन्ग टर्म तक याद नहीं रहेंगी। उसके लिए आपको इन idioms की माइंड में इमेज बनाना कंपल्शन है। तो बताइए मुझे ए, बी, सी या डी।
वेरी गुड। देखिए क्या होता है, एक्सेप्ट और लीव the offer. या तो ऑफर को एक्सेप्ट कर लो या फिर ऑफर को छोड़ दो। अगर हम इसे बोलते हैं हॉब्सन्स चॉइस। कैसे याद करें उसके लिए चलते हैं हम पिक्चर पे। देखिए हॉब्सन्स चॉइस क्या होती है, जब नो चॉइस एट ऑल, जिसे हम क्या बोलते हैं, नो चॉइस एट ऑल, यानी ले दे के कोई चॉइस थी नहीं, बस ऐसे ही बोल दिया कि आपके पास ये चॉइस है, या तो ये कर लो या वो कर लो, यानी आप उसको मतलब ले ही नहीं सकते। या तो बस उसको आपको बोले कि आपके पास ये ऑफर है, ऑफर का मतलब क्या होता है कि या तो ये ले लो या फिर ये ले लो। उन्होंने क्या दिया कि या तो ऐसा करो नहीं तो छोड़ दो, बस इतनी सी बात है, यानी रियल में कोई भी चॉइस नहीं थी। अब देखो इसमें क्या कह रहा है, कहता है would you describe the taste as. अब आप इसका टेस्ट कैसे बताएंगे, नाइस है या फिर नाइस है, यानी कोई चॉइस दी उसने, दो ऑप्शन तो बना दी लेकिन दोनों ऑप्शन क्या है, सेम है, यानी हमारे पास कोई भी चॉइस नहीं है, तो इसको बोलेंगे हॉब्सन्स चॉइस सर्वे। ठीक है, यानी हॉब्सन्स चॉइस होना, कोई भी चॉइस ना होना। इसे हम अपने एग्जाम से रिलेट करते हैं। कैसे, मान लो आपके पास एक क्वेश्चन आया, ठीक है, और आपको बोला कि इसमें से इन दोनों में से चूज करो और दोनों ऑप्शन सेम ही है, तो आपके पास क्या है, कोई चॉइस ही नहीं है, यानी हॉब्सन्स चॉइस है, no choice at all. Okay, तो चलिए नेक्स्ट इडियम पे चले हम। यस, तो बताइए मुझे नेक्स्ट इडियम का meaning. To talk through one's head, इसका मीनिंग क्या होता है? चार ऑप्शन है आपके पास, to talk wisdom, to speak fluently, to speak at random, to talk nonsense. Twenty seconds का टाइम है आपके पास इस इडियम का आंसर देने के लिए, तो बताइए मुझे क्या मीनिंग बनेगा। To talk wisdom, to speak fluently, to speak at random, to talk nonsense. Yes, जल्दी कीजिए। इस इडियम का मीनिंग बताइए। ए, बी, सी या डी, कौन सा ऑप्शन सही होगा आपके लिए? फिर हम इसे याद करते हैं। To talk through one's hat. Yes, do fast. To talk wisdom, to speak fluently, to speak at random, to talk nonsense. Do fast. Very good. देखिए इसका मीनिंग क्या होता है, टू टॉक नॉनसेंस। नॉनसेंस की तरह बातें करना, उसको हम क्या बोलते हैं, to talk through one's hat. कैसे याद करें, देखिए एक पर्सन होता है जो हैट पहना होता है ना, तो वो एक आपने कभी देखा होगा कई पर्सन अपनी पिक्स को एडिट करके लगाते हैं, वो मुंह में कुछ सिगरेट सी ली होती है, चैन पहनी होती है और सिर पे कैप होती है, है ना। तो वो कैसे पर्सन की मतलब वो कैसी बातें करेगा, ऑब्वियस सी बात है अगर कोई ऐसा गुंडा सा पर्सन है तो वो नॉनसेंस बातें करेगा। तो to talk through one's hat यानी नॉनसेंस बातें करने वाला, क्या करने वाला, नॉनसेंस बातें करने वाला, उसको हम क्या बोलते हैं, टू टॉक नॉनसेंस या फिर to talk through one's hat. Okay, तो चलिए नेक्स्ट इडियम पे चले हम।
यस, नेक्स्ट idiom है आपके पास टू बी एट लॉगरहेड्स। तो बताइए मुझे इसका मीनिंग क्या बनेगा? टू बी एट लॉगरहेड्स का मीनिंग क्या बनेगा? चार ऑप्शन है आपके पास, to face stiff opposition, to have tough encounter, to tax one's mind and body, to be at enmity और strife. To be at loggerheads का आपको मीनिंग बताना है। यस, जल्दी कीजिए। To be at loggerheads, to face stiff opposition, to have tough encounter, to tax one's mind and body, to be at enmity और strife. A B C या डी। Do fast. A B C या फिर डी। जल्दी कीजिए, बताइए मुझे। यस, क्या बनेगा इसका मीनिंग? ए बी सी या डी। वेरी गुड। क्या मीनिंग होता है टू बी एट एनिमिटी और स्ट्राइफ? देखिए क्या होता है to be at loggerhead. Loggerheads का मतलब होता है दुश्मनी में होना। क्या होना? दुश्मनी में होना। अब कैसे याद करें, इसके लिए हम चलते हैं अपनी इमेज पे। ये देखिए, ये किसकी पिक है? ये लॉगर हेड की पिक है। ओके, इसे लॉगर हेड्स बोलते हैं। अब कोई पर्सन लॉगर हेड्स पे है एक दूसरे के साथ, यानी ये देखने में कितना लग रहा है एंग्री, यानी वो दोनों पर्सन क्या है, एक दूसरे के साथ दुश्मनी में है। तो लॉगर हेड्स का मतलब दुश्मनी में होना, लॉगर हेड्स पे होना। अब कोई पर्सन इन पे सवार होके आए हैं लड़ाई करने, तो ऑब्वियस सी बात है इन पे सवार होके क्या करने आएँगे, इन पे सवार होके लड़ाई करने आएँगे। तो लॉगर हेड्स का मीनिंग क्या होता है? एनिमिटी में होना, स्ट्राइफ पे होना, यानी दुश्मनी में होना। किस पे होना? दुश्मनी में होना। ओके, चलिए हमने अपनी idioms तो कर ली, अब हम आते हैं फिलर्स पे। अब मुझे बताइए कि फर्स्ट फिलर में क्या अप्रोप्रिएट आएगा, कौन सी जो है प्रेपोजिशन सही होगी, फ्रॉम, टू, बाय या अबाउट। क्वेश्चन मैं रीड कर देती हूँ। हर फिलर को सॉल्व करने के लिए आपके पास होंगे ट्वेंटी सेकेंड्स। ओके, ट्वेंटी सेकेंड्स में आपको इसका आंसर बताना होगा, ए बी सी या डी। फिलर्स आप सभी को पता होगा, fill in the blanks. Question क्या है, कहता है the passengers were very happy dash the friendly and warm treatment given to them. अब बताइए मुझे ए बी सी या डी। ट्वेंटी सेकेंड्स का आपके पास टाइम होगा हर फिलर को सॉल्व करने के लिए। तो बताइए मुझे ए बी सी या D. Yes, too fast. The passengers were very happy dash the friendly and warm treatment given to them.
ए, बी, सी या डी। यस, देखिए क्या होता है, कहता है पैसेंजर्स बहुत खुश थे। क्यों खुश थे? जो ट्रीटमेंट उनको दिया गया था, फ्रेंडली और वार्म ट्रीटमेंट दिया गया था, उनके कारण खुश थे, है ना। तो के बारे में, फ्रेंडली वार्म ट्रीटमेंट के बारे में खुश थे? नहीं। फ्रॉम तो होता है कहीं तक, वहाँ तक खुश थे? नहीं। टू नहीं बनेगा। तो बाय मतलब इसके द्वारा, फ्रेंडली और वार्म ट्रीटमेंट जो उनको दिया गया था इस कारण वो खुश थे, by the friendly and warm treatment given to them. Okay, यानी हमारे पास क्या बनेगा? सी बनेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। ये रहा आपके पास सेकंड क्वेश्चन। तो बताइए मुझे, the higher you go the more difficult it dash to breathe. तो मुझे बताइए क्या बनेगा, ए, बी, सी या डी। यस, ट्वेंटी सेकेंड्स का टाइम है आपके पास इससे सॉल्व करने के लिए। बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा, फिर आपको हम समझाएंगे इसे। पहले आपको बताना है कि आपके पास इसका आ, क्या ऑप्शन सही बनेगा, ए, बी, सी या D. Yes, too fast. A, B, C या डी, क्या बन सकता है? ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा या डी बनेगा? देखिए वेरी गुड, क्या बनेगा? डी। ठीक है, क्या क्वेश्चन में कह रहा है, कहता है the higher you go. पहले तो हम ये याद कर लें, जब भी ऐसा होता है ना कि जितना तुम ऊपर जाओगे उतना मुश्किल हो जाएगा तुम्हारे लिए ब्रीथ करना। जब भी दो चीज़ें एक दूसरे पे डिपेंड करती हैं तब हम किसका यूज़ करते हैं, तब हम दा प्लस कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। इसे हमेशा याद रखना इस रूल को। Like the more you earn, the more you, the more you learn, the more you earn. जितना तुम सीखोगे उतना तुम कमाओगे, ठीक है, जितना तुम खुश रहोगे उतना आ, उतना तुम सक्सेस पाओगे। तो जितना उतने वाली जब बात आती है तो हम क्या यूज़ करते हैं, दा प्लस कंपैरेटिव डिग्री। यानी यहाँ पर क्या है, दा हायर, तो यहाँ पर भी क्या है, दा मोर। ये तो सही है हमारे पास। अब कहता है the higher you go, जितना तुम ऊपर जाते हो उतना मुश्किल हो जाता है क्या करना, ब्रीथ करना। तो is becoming हो रहा है, ये एक्शन हो नहीं रहा, जस्ट नॉर्मल बात की है, तो ये तो नहीं बनेगा। बिकेम उतना मुश्किल हो गया था, नहीं, यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म है, नहीं बन सकता। The more difficult it has become, बन चुका है, इतना मुश्किल बन चुका है, नहीं, इतना मुश्किल बन जाता है, ब्रीथ लेना उतना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। नॉर्मल बात जब की है तो उसके लिए साइंटिफिक ट्रुथ की बात की है तो उसके लिए हम फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं या फिर फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगाते हैं। और आप यहाँ से भी चेक कर सकते हो, यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म है तो यहाँ पर भी क्या आनी चाहिए, फर्स्ट फॉर्म। अब इट हमारे पास सिंगुलर है तो हमने क्या लगाया, एस या ई एस, यानी बिकम्स। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो मुझे बताइए क्या बनेगा, ए बी सी या डी। बीस सेकंड्स का आपके पास टाइम है इस क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन क्या है? The children were disappointed because they had hoped dash with us. A में कह रहा है वुड हैव गॉन, बी में कह रहा है टू हैड गॉन, सी में कह रहा है टू हैव गॉन, डी में कह रहा है to go. A B C या डी, बताइए। The children were disappointed because they had hoped dash with us. जल्दी कीजिए। Would have gone, to had gone, to have gone या to go. A B C या D. Yes, too fast, very good. क्या बनेगा? To go. देखिए क्या कह रहा है, कहता है चिल्ड्रन डिसअपॉइंट हो गए थे, चिल्ड्रन बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट, निराश हो गए थे। क्यों हो गए थे? बिकॉज दे हैड होप्ड, वो आशा कर चुके थे। क्या कर चुके थे? वुड हैव गॉन। ये तो बनने का कोई सेंस ही नहीं है कि वो आशा कर कि वो जा चुके हैं। परफेक्ट टेंस तो आएगा ही नहीं ना कि वो जा चुके होंगे, है ना, तो ये तो बन ही नहीं सकता। फ्यूचर परफेक्ट तो वैसे ही नहीं आ सकता। टू हैड गॉन, वो आशा कर चुके थे कि वो जा चुके थे, नहीं बनेगा, है ना, जा चुके नहीं थे, वो तो गए नहीं थे अभी तक। और वैसे भी टू के बाद सेकंड फॉर्म तो आती नहीं, टू के बाद तो फर्स्ट फॉर्म आती है, तो ये भी नहीं बनेगा। टू हैव गॉन, वो जा चुके हैं। देखिए टू के बाद फर्स्ट फॉर्म आती है, ठीक है, लेकिन टू के बाद हैव गॉन नहीं आ सकता। इसका मतलब है कि वो जा चुके हैं, उन्होंने आशा की थी जाने के लिए कि वो जाएंगे, है ना। तो टू प्लस इन्फिनिट यानी इन्फिनिटिव का यूज होगा, तो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो क्या बनेगा? Because they had hoped to go with us, उन्होंने आशा की थी हमारे साथ जाने की, या जाने के लिए हमारे साथ आशा कर चुके थे, इसलिए वो क्या हो गए? डिसअपॉइंट हो चुके थे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, she stood dash Amit but couldn't utter a single word for quite some time. अब मुझे बताइए क्या मीनिंग बनेगा? She stood Amit dash Amit but couldn't utter a single word for quite some time. ये अब आपके पास फ्रेजल वर्ब से क्वेश्चन बना है, अबाउट, बिफोर, फॉर या टू। बाकी बहुत इजी है, ऑप्शंस कट करोगे तो आपके पास इजीली आप आंसर तक पहुंच जाओगे। तो बताइए ए बी सी या D. She stood about, she stood before, she stood for या she stood to. Yes, A B C या डी, जल्दी कीजिए, बताइए मुझे आंसर।
ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा या डी बनेगा? यस, वेरी गुड। क्या बनेगा? C number option, stood for. देखिए क्या कह रहा है, कहता है कि वो अमित के लिए खड़ी थी या फिर अमित के साथ खड़ी थी, लेकिन उसने फिर भी कितने टाइम तक उसके लिए या उसके डिफेंड, उसको डिफेंड करने के लिए एक भी वर्ड अटर नहीं किया, यानी एक भी वर्ड नहीं बोला। तो किसी के साथ खड़े होने को तो अभी हमने बोला था स्टैंड बाय, है ना, किसी को सपोर्ट करना। अब बाय भी बन सकता था लेकिन हमारे पास ऑप्शन में नहीं है। तो किसी के लिए खड़े होना यानी स्टैंड फॉर, किसी के लिए स्टैंड फॉर करना यानी किसी के लिए खड़े होना। तो स्टैंड अबाउट किसी के, अमित के बारे में खड़े होना, अमित के सामने खड़े होना। कोई जज थोड़े जो अमित के सामने, उसने ऐसे थोड़े बोला कि उसके सामने, जज के सामने नहीं बोल सकी। तो अमित के लिए खड़े होना यानी stand for. Option number C is the correct option. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, he is the friend dash I trust most. Option number A is which, B is who, C is him, D is whom. अब मुझे बताइए चारों में से क्या बनेगा। ट्वेंटी सेकेंड्स का टाइम है आपके पास, बहुत इजी क्वेश्चन है, बताइए। विच, हु, हिम, हुम। और फिर से आपको एक बार याद करवा दें कि आपको ये हमारा इनिशिएटिव अच्छा लग रहा है, यानी vocab plus idioms plus fillers, तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक शेयर करना है ताकि हम इसी तरह से नई नई चीज़ें आपके लिए लेके आते रहें, हमें भी मोटिवेशन मिले। क्या करेंगे हम फिर इसके साथ कुछ टाइम इसे चला के फिर हम इसके साथ एक और चीज़ ऐड कर लेंगे, यानी हम कंप्लीट हमारा एक डेली का स्मॉल क्विज जिसको हम बोल सकते हैं वो हम अपने डेली की पढ़ लिया करेंगे। तो बताइए मुझे, विच, हु, हिम या हुम? वेरी गुड, क्या आएगा? डी, हुम बनेगा। क्या बनेगा? हुम। देखिए क्या कह रहा है, he is the friend, यह वो फ्रेंड है जिसे मैं ट्रस्ट करता हूँ। तो विच तो नॉन लिविंग के लिए आता है, तो ऑब्वियस सी बात है ये नहीं बनेगा। हिम दोबारा ऑब्जेक्ट नहीं आ सकता, जस्ट एक रिलेटिव प्रोनाउन आना है इसमें, यानी जो इस सेंटेंस को इस सेंटेंस से रिलेट कर दे ऐसा प्रोनाउन आना है। यानी दो ऑप्शन बचे, हु या फिर हुम। अब अगर हमें सब्जेक्ट की नीड होती, किसकी नीड होती? सब्जेक्ट की नीड होती तो हम क्या लगाते? हु। और अगर हमें ऑब्जेक्ट की नीड होती तो हम क्या लगाते? हुम। अब देखो जिसे मैं सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करता हूँ, जिस पर, है ना, यानी I trust him, तो हिम के लिए क्या आएगा? ऑब्जेक्ट है, हिम के लिए क्या आएगा? हुम आएगा। क्या आएगा हिम के लिए? हुम। अगर आपको हु हुम में बिल्कुल थोड़ी सी भी कंफ्यूजन है, अगर आपको नहीं पता लग रहा कि कब विच यूज़ करना है, कब हू यूज़ करना है, कब हुम यूज़ करना है, तो आप हमारी Subject verb agreement की जो वीडियो है उसके एक पार्ट में विच और हुम, विच हु और हुम के बारे में बताया गया, तो आप उसे भी चेक कर सकते हैं। उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ओके, तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है और अपने सभी फ्रेंड्स के पास इस वीडियो को पहुंचा देना है, यानी इस वीडियो को शेयर करना है। थम्स अप दीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care.